नमस्कार दोस्तों, Investra Guru में आपका स्वागत है। आज हम एक ऐसे स्मॉल कैप कंपनी के बारे में देखेंगे जिसका नेट प्रॉफिट देखेंगे हम 2020-21 में डबल की ग्रोथ कर रहा है और कंटिन्यूसली एक अपसाइड मूवमेंट नेट प्रॉफिट। और इनके क्लाइंट्स के भी बारे में देखेंगे तो इनके क्लाइंट्स भी बहुत बड़े बड़े हैं, जैसे कि अपोलो टायर, बिरला टायर, बीकेटी और सीएट और भी हम कई सारे देख सकते हैं क्लाइंट जो बड़े बड़े एमआरएफ जैसी भी कंपनियां इनके क्लाइंट है। तो दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं और इस कंपनी के बारे में डीप एनालिसिस करते हैं कि
हेलो दोस्तों, नमस्कार। Investra Guru में मैं आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया होगा इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट कर लेना। सो
मार्केट कैप की बात करेंगे दोस्तों तो मात्र इसका बयालीस सौ तीन करोड़ का मार्केट कैप है, जो काफ़ी छोटा मार्केट कैप है। इसके पास पूरा मार्केट पड़ा है कैप्चर करने के लिए। सो करंट प्राइस कंपनी का देखेंगे तो 828 का है और लो और हाई की बात करें तो दोस्तों 1410 इसने हाई बनाया था और लो की बात करेंगे तो 423 का इसका लो था। पी की बात करेंगे दोस्तों तो 32.9 ये एक अच्छा पी है, राइट टाइम है, ना ओवर वैल्यूड है और ना ही ज़्यादा लेस वैल्यूड है। बुक वैल्यू की बात करेंगे दोस्तों तो 75 डिविडेंड यील्ड कंपनी डिविडेंड भी देती है जो 0.25 है। और आर ओ सी ई की बात करेंगे दोस्तों तो थर्टी फोर्टी परसेंट का अप्रॉक्स आर ओ सी ई है, जो काफ़ी अच्छा आर ओ सी है। मतलब आर ओ सी ई मतलब दोस्तों कि कंपनी जित अपने कैपिटल का कितना परसेंट पैसा लगा रही है। सपोज़ कि कुछ इन्वेस्टमेंट कैपिटल किया होगा और कुछ लोन लिया होगा तो वो और ओवरऑल मिला के जो उनको रिटर्न आएंगे वो फोर्टी परसेंट के आसपास है। तो काफ़ी ये बहुत अच्छा आर ओ सी ई है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। ठीक है, आर ओ ई की बात करें तो फोर्टी थ्री परसेंट मतलब फोर्टी फोर परसेंट का ये भी आर ओ ई है, जो बहुत अच्छा आर ओ ई है दोस्तों। फेस वैल्यू की बात करेंगे दोस्तों तो दो का फेस वैल्यू है। कंपनी मतलब बोनस और स्प्लिट दे चुकी है। एक पूरे इसके चार्ट की बात करेंगे दोस्तों तो काफ़ी अच्छा चार्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पर एक अप साइड का ही चार्ट दिखाई दे रहा है, तो ये अपने पैरामीटर्स में अच्छी आती है दोस्तों। और इसके सेल्स और नंबर्स की भी बात करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं 2011 में 220 करोड़ का सेल्स हुआ करता था। 2012 में देखेंगे दो सौ चौपन, दो सौ तिरासी, दो सौ चौहत्तर, दो सौ तिरासी, दो सौ तिरासी, फिर 345 2018 में, फिर उसके बाद 19 में देखेंगे तो ये कंटिन्यू यहाँ से काफ़ी अच्छा गियर अप पकड़ते हुए दिखाई दे रहा है कि 493, 480, 547, 893 यहाँ पर देख सकते हैं। 893 के बाद 845% टिल द मंथ की बात करेंगे दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि 2021-22 में मतलब ये पीरियड, ये पीरियड हम देखेंगे तो काफ़ी अच्छा ग्रोथ दिखाई दे रहा है, सेल्स में भी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर डबल की ग्रोथ दिखाई दे रही है। कंपनी ने बहुत अच्छा इधर पे बिजनेस किया है 2021-20 में, 21-22 में, तो यहाँ पर डबल की सेल्स इन्होंने ग्रो की है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की भी बात करें तो मात्र 24 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ करता था दोस्तों, जो करंट अभी 185 है दोस्तों। और इसमें नेट प्रॉफिट की भी हम बात कर लेते हैं दोस्तों, तो नेट प्रॉफिट की बात करें तो दोस्तों 7 करोड़ का इस 2011 में इनका प्रॉफिट हुआ करता था, जो बहुत अच्छा था। बट उसके आगे हम देखेंगे तो यहाँ पर उन्होंने फिर 7 करोड़ से 3 करोड़ डाउन साइड दिखाया, फिर 2 करोड़ आ गए, फिर 2 करोड़ आ गए।
यहाँ माइनस में दिखाई दे रहा है। तो काफ़ी अच्छा इनका ये जो चार साल 2011 से 14 तक का बिजनेस है काफ़ी ख़राब चला है। फिर उसके बाद हम देखेंगे दोस्तों 15 16 17 में 2 से 16 यहाँ पर देख सकते हैं हम कितने अच्छे नेट प्रॉफिट ग्रो हुए थे, 2 करोड़ से 16 करोड़, उसके बाद 19 करोड़, फिर सत्ताईस, फिर 17, फिर 27, 33, फिर 53, फिर 124 और 100, फिर 28। टिल द मंथ की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कि इक्कीस बाईस में, इक्कीस बाईस में बहुत अच्छा ग्रो दिखाई दे रहा है। यहाँ पर डबल की ग्रोथ दिखाई दे रही है। जो तिरपन करोड़ का इनका प्रॉफिट हुआ करता था वो 124 करोड़ अगले ही साल हुआ है। तो बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है दोस्तों। कंपनी की ये बैलेंस शीट काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। हम सेल्स और नेट प्रॉफिट की बात करें तो बहुत अच्छी तरह से ग्रो हो रही है। कंपाउंडिंग सेल्स की बात करें तो दोस्तों 10 सालों का कंपाउंडिंग जो 14% से कंपाउंडिंग ग्रोथ दिखाई दे रहा है और 5 सालों की बात करेंगे तो 26% की और 3 सालों में बात करेंगे तो 22% की और टिल द मंथ देखेंगे 23% की। दोस्तों कंपनी का बहुत अच्छा और एक कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखाई दे रहा है सेल्स ग्रोथ में। और कंपाउंडिंग नेट प्रॉफिट की भी बात करेंगे दोस्तों तो 10 सालों में देखेंगे 44%, 5 सालों में बात करेंगे तो 46% और 3 सालों की कंपाउंडिंग ग्रोथ की बात करेंगे तो 67% और टिल द मंथ 38%। तो काफ़ी अच्छा इधर पे प्रॉफिट ग्रोथ भी हो रहा है कंपनी के पास। और सी ए जी आर की भी हम बात करेंगे तो दोस्तों 10 सालों में देखेंगे हम तो 10 सालों में 54% का यहाँ पर कंपाउंडिंग ग्रोथ दिखाई दे रहा है और 5 सालों की बात करें तो 68 और 3 सालों में 134 और 1 ईयर की बात करेंगे तो 45%। तो काफ़ी अच्छी तरह से दोस्तों हर एक पैरामीटर्स में बहुत अच्छी उतर रही है ये कंपनी दोस्तों। और ये कहना चाहता हूँ कि दोस्तों कभी भी हमें छोटी कंपनी पे ही ध्यान देना चाहिए, क्योंकि बड़ी कंपनी इतनी ज़्यादा ग्रो नहीं हो पाती, क्योंकि वो एक बार मार्केट में एक्सपांड हो गई है, खुद में हर जगह फैल गई है, तो वो और ज़्यादा उसके पास ग्रो करने के लिए मार्केट नहीं बचा। मतलब कह सकते हैं कि फॉरेन और दूसरी मतलब वो बहुत एक्सेप्शन मतलब बिजनेस लोग करते हैं या फिर, बट अगर एक छोटी कंपनी अगर एक शहर से स्टार्ट कर रही है और वो आजू बाजू के शहर में भी अपने प्रोडक्ट धीरे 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 फिर धीरे धीरे कोई स्टेट कैप्चर कर लिया, फिर कंट्री, फिर ऐसे फिर बाकी के स्टेट कैप्चर कर लिए, फिर सभी स्टेट कैप्चर किए, पूरे इंडिया में कैप्चर कर लिए अपने बिजनेस को, वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर लेगी वो। तो हम अभी स्टार्टिंग के बेस पे है उनके, तो इसके पास बहुत सारा मार्केट पड़ा है और बहुत सारी बार कंपाउंडिंग ग्रोथ होएगी इनकी। तो इस ऐसी कंपनी चुनो जो थोड़ी छोटी हो, उनका बिजनेस ज़्यादा ना हो और वो धीरे धीरे ग्रो कर रही है, नेट प्रॉफिट सेल्स काफ़ी पॉजिटिव ग्रो हो रही है। तो ऐसी कंपनी में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, जैसे कि ये कंपनी मैंने आपके लिए लाया है। और रिजर्व्स और कर्ज की बात करेंगे दोस्तों इस कंपनी में, तो रिजर्व्स हम देखेंगे कंपनी पे तो 170 करोड़ का इनके पास रिजर्व्स है, जो उनके रिजर्व्स पैसे पड़े हैं। हाँ, हम कह सकते हैं कि इन्होंने रिजर्व रखा है, पैसे रखा है ब्लॉक करके कि कभी भी कंपनी में कभी भी कम ज़्यादा होगा या लॉस होगा तो ये कंपनी अपने रिजर्व्स को यूज़ कर सकती है। और बोरोइंग्स की बात करेंगे दोस्तों कंपनी पे कर्ज, तो कंपनी पे कर्ज 199 करोड़ का है, जो कि हम देख सकते हैं कि इनके रिजर्व्स इनके पास पड़े हुए जो पैसे हैं वो 370 करोड़ है। तो हाफ मतलब हम कह सकते हैं कि बोरोइंग्स है, तो इतनी बड़ी बात नहीं है और एक अच्छा पॉजिटिव ही इन्हें कह सकते हैं। इनके बोरोइंग्स के कंपेयर में इनके पास रिजर्व काफ़ी ज़्यादा पड़े हैं। दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की भी बात कर लेते हैं कि प्रमोटर्स के पास कितनी शेयर होल्ड हिस्सेदारी है। और F I S D I S की भी बात करते हैं तो प्रमोटर्स के पास 65 परसेंट की हिस्सेदारी है। F I S D S की बात करें तो दोस्तों एफ आई एस के पास 0.18 है, जो अभी करंट में ही एफ आई एस भी इनमें आई है, दिखाई दे रही है, नहीं तो पहले ज़ीरो के ज़ीरो पे ही रहते थे, अभी 1.8 दिखाई दे रहा है। और डी आई एस की बात करें जो अपने डोमेस्टिक इंडियन इंस्टीट्यूट है वो आठ परसेंट की हिस्सेदारी रखते हैं। और पब्लिक की बात करें तो दोस्तों अभी छब्बीस परसेंट की हिस्सेदारी है। तो दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी काफ़ी अच्छे हैं इनके, कि हम देख सकते हैं प्रमोटर्स के पास एक अच्छा खासा हिस्सेदारी है। और यहाँ पे हम देखेंगे कि सा ए, दो साल पहले हम देख सकते हैं 2020 में चौंसठ परसेंट की हिस्सेदारी होती थी, जो कंटिन्यूसली यहाँ पे देखेंगे चौंसठ पॉइंट तिरपन, फिर पैंसठ, फिर पैंसठ, फिर पैंसठ पॉइंट ज़ीरो वन। तो प्रमोटर्स भी अपनी हिस्सेदारी ना तो बेच रहे हैं, ऐड कर रहे हैं ज़रूर, बट बेच रहे नहीं है, तो बहुत अच्छी पॉजिटिव बात है दोस्तों। तो अभी दोस्तों हम इनके मुख्य पैरामीटर्स पे आएंगे कि कंपनी क्या करती है, कंपनी का नाम क्या है। तो दोस्तों कंपनी का नाम मैं आपको बताना चाहता हूँ rajratanglobal वायर लिमिटेड। दोस्तों ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है जो बीड वायर होते हैं, जो हम व्हील्स देखते हैं ना, जो का चक्के होते हैं, मतलब टू व्हीलर फोर व्हीलर के जो भी वो टायर्स होते हैं ना, टायर्स में जो वो लगते व्हील्स लगते हैं ना, व्हील्स के अंदर एक तार होती है दोस्तों, तो वो तार ये प्रोड्यूस करते हैं। और बाकी भी चीज़ें हैं, बट वो ता बीड वायर भी प्रोड्यूस करते हैं और वायरिंग भी बनाते हैं, स्टील वायर भी बनाते हैं। हम देख सकते हैं कई सेक्टरों में इनका काम है, ऑटोमोबाइल कार्स वगैरह बनाने की, कंस्ट्रक्शन में भी इनका जो प्रोडक्ट है यूज़ होता है। फिर इंजीनियरिंग इंडस्ट्री में भी देख सकते हैं कि इंजीनियरिंग इंडस्ट्री में भी इनका प्रोडक्ट यूज़ होता है। तो दोस्तों कई जगह पे इनका प्रोडक्ट यूज़ होता है। और यहाँ पे देख सकते हैं carbon wire and bead wire and ये सब मैन्युफैक्चरिंग करती है। और देख सकते हैं कंपनी उन्नीस सौ नवासी में इस्टेब्लिश हुई थी दोस्तों। तो कंपनी काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। अब इसके हम देख सकते हैं कि इनके क्लाइंट्स के भी बारे में बात करें तो काफ़ी बड़े-बड़े इनके क्लाइंट है, A D G, Apollo, Birla tyre, B K T. तो ये सब टायर की कंपनी आपको ज़्यादा दिखेगी, क्योंकि सारे टायर जो मतलब हम कह सकते हैं इंडिया के टायर मैन्युफैक्चरर है वो सभी इन्हीं से ही मटेरियल लेते हैं, मतलब इनके क्लाइंट ही है। तो Apollo tyre, Birla tyre, CEAT tyre, फिर यहाँ पे हम देखेंगे तो एम आर एफ टायर देख सकते हैं हम, ठीक है। और फिर यहाँ पे सुमिटोमो वायर देख सकते हैं, टी वी एस टायर देख सकते हैं, वी रबर्स देख सकते हैं, ड्यूरो, जी आर आई, कैम्सो, तो काफ़ी हम देख सकते हैं ब्रिज स्टोन, तो काफ़ी बड़े-बड़े इनके क्लाइंट है दोस्तों। तो ये कंपनी काफ़ी अच्छा ग्रो कर रही है।
दोस्तों कंपनी का चार्ट देखेंगे हम तो एक दिन का चार्ट देखेंगे तो कोई मूवमेंट नहीं दिखाई दे रही है। और पाँच दिनों की बात करेंगे तो सात परसेंट डाउन साइड दिखाई दे रहा है दोस्तों। आठ, एक महीने में आठ परसेंट का डाउन साइड दिखा रहा है। छः महीने की बात करेंगे तो कोई भी रिटर्न नहीं मिल रहा है दोस्तों। और काफ़ी डिस्काउंट प्राइस पे चल रही है, ये देख सकते हैं हाई इन्होंने बनाया था जो अभी देख सकते हैं अपने हाई से थर्टी एट परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। और कंपनी देख सकते हैं पाँच सालों में इक्कीस सौ तेईस परसेंट का रिटर्न दिखाई दे रहा है, जो बहुत अच्छा रिटर्न दिखाई दे रहा है दोस्तों। और लाइफ टाइम की बात करेंगे दोस्तों तो मतलब ये कंपनी
लिस्ट हुई थी 2020 में। तो देख सकते हैं कि 2020 मात्र दो सालों में ये कंपनी ने इतना अच्छा ग्रो किया है, इतने अच्छे रिटर्न इसके भागे। इसलिए दोस्तों मैं आपको आपके स्मॉल कैप के लिए ही लाया हूँ कि देखो दोस्तों स्मॉल कैप में कितने अच्छे रिटर्न्स बनते हैं। हम देख सकते हैं कि कंपनी का मात्र सैंतीस रुपये प्राइस होता था। ये एक स्मॉल कैप कंपनी, अभी भी स्मॉल कैप ही कंपनी है दोस्तों, पहले और microcap कंपनी रही है। अभी तो दोस्तों काफ़ी अच्छी तरह से microcap और स्मॉल कैप कंपनी ग्रो होती है। देख सकते हैं हाई, अगर हम हाई से कैलकुलेट करें तो तैंतीस सौ परसेंट का रिटर्न कंपनी दे चुकी थी दोस्तों एक टाइम पे। तो दोस्तों ये बहुत अच्छी कंपनी है, छोटी कंपनी है, फंडामेंटली भी बहुत स्ट्रांग है, आगे भी बहुत अच्छे रिटर्न देखेंगे दे, देखने को मिल जाएंगे। और इसको देख सकते हैं हम कि इसका जो ये सपोर्ट था तो ये अभी एक अपने सपोर्ट के आसपास ही है। यहाँ से हो सकता है दोस्तों कंपनी फिर से पॉजिटिव मूवमेंट दिखा के ऊपर और अपने हाई को भी ब्रेक करे कुछ टाइम, मतलब ये नहीं कह सकते एक महीने दो महीने, बट ये कंपनी अच्छा ग्रो करे तो इस हिसाब से ये आराम से छः महीने में हाँ, फिर से अपने हाई को तोड़ सकती है और एक अच्छा मल्टी रिटर्न मिल सकता है आपको दोस्तों। तो दोस्तों कब, आ, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी अच्छे मल्टी बैगर स्टॉक के साथ दोस्तों। Thank you, thanks for watching.